नमस्कार दोस्तों, tpa insights में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे FHPL TPA के बारे में। FHPL TPA का claim form A, claim form B कैसे भरा जाएगा, उसको लेके मैं आप लोगों को डिटेल में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि रिम्बर्समेंट का claim form A, claim form B किस कंडीशन में भरा जाता है। जब भी हमारा क्लेम या तो रिजेक्ट हो जाता है, उस कंडीशन में हमें बाद में अपने बिल रिम्बर्स करने होते हैं, तो claim form A, claim form B उस टाइम भरा जाता है। या फिर हम अगर नॉन नेटवर्क हॉस्पिटल के अंदर अपना ट्रीटमेंट करा रहे हैं तो उस समय हमें सारी पेमेंट कैश में देनी पड़ती है हॉस्पिटल को। हॉस्पिटल हमें डिस्चार्ज के टाइम पे फाइनल बिल देता है, डिस्चार्ज समरी देता है, और जो भी अदर पेमेंट हम करते हैं जैसे मेडिसिन का हो गया या लैब टेस्ट हुए हैं, उनके सभी के बिल हमें हॉस्पिटल देता है। रिसिप्ट भी हमें लेनी होती है और उन सभी बिल पे साइन स्टैम्प वगैरह करा के और claim form A, claim form B भर के उनके साथ सपोर्टिंग में लगा के इंश्योरेंस कंपनी के पास भेजने होते हैं। तो दो कंडीशन में ही रिम्बर्समेंट के क्लेम फॉर्म भरे जाते हैं। आगे मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि सपोर्टिंग में क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे आपके क्लेम फॉर्म ए के साथ और क्लेम फॉर्म बी के साथ। आज की वीडियो में सिर्फ क्लेम फॉर्म ए के बारे में बताने वाला हूँ। नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को क्लेम फॉर्म बी के बारे में बताऊंगा। तो वीडियो को आप लास्ट तक देखिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर FHPL TPA का क्लेम फॉर्म ए खुला हुआ है। तो मैं बताता हूँ ये फॉर्म कैसे भरा जाएगा, तो आप लोग ध्यान से देखिए। इसमें सबसे पहले लिखा हुआ है to be filled by the insured. ये इंश्योर्ड पर्सन भरेगा, जिसकी पॉलिसी है या जो पॉलिसी का मेन मेंबर है वो इस फॉर्म को भरेगा, उसकी ही डिटेल इस फॉर्म के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा भरी जाएगी। तो ये फॉर्म उसी को भरना है। To be filled in block letters, मतलब ये कैपिटल लेटर में भरा जाएगा, ब्लॉक लेटर्स में भरा जाएगा। उसके बाद हम आगे चलते हैं, यहाँ पॉलिसी नंबर डलेगा। उसके बाद सर्टिफिकेट नंबर होता है एक, अगर पॉलिसी के डॉक्यूमेंट्स में कहीं सर्टिफिकेट नंबर दिखे तो आप डाल सकते हो, नहीं पता लगे तो आप इसको छोड़ भी सकते हो। उसके बाद T P I D number, family के अंदर मान के चलो चार कैंडिडेट है तो सबका T P I D number अलग अलग होगा, लेकिन इसके अंदर पेशेंट का T P I D number नहीं डलेगा। यहाँ पे यहाँ पे डलेगा जो पॉलिसी का मेन मेंबर है, जिसके नाम से पॉलिसी बनी हुई है या पॉलिसी कटी हुई है, उसका नाम यहाँ पे मेंशन होगा। उसके बाद उसका नाम आएगा यहाँ पे और एड्रेस आएगा, सिटी आएगी, स्टेट आएगा, पिन कोड आएगा, फ़ोन नंबर आएगा, ईमेल आईडी आएगी। ये जो फैमिली का मेन मेंबर है उसकी डिटेल यहाँ पे पूरा फिल किया जाएगा। पेशेंट की डिटेल आगे हमें भरनी है, मैं आगे आपको बताता हूँ, तो आगे चलिए। अब उसके बाद आता है detail details of insurance history. Insurance history की डिटेल मांगी हुई है इसमें। Currently covered by any other mediclaim, वो ये कह रहे हैं कि आपके पास इस पॉलिसी के अलावा भी कोई अदर से कोई प्लान है, कोई अलग से कोई पॉलिसी है, health insurance है, तो आप लोगों को नो कर देना है यहाँ पे। अगर है भी तब भी नो कर देना है, अगर यस करोगे तो आगे फिर ये पूरा डिटेल भरनी पड़ेगी यहाँ तक। उसके बाद हमें आगे चलना है details of insured person hospitalise. यहाँ पे पेशेंट की डिटेल भरनी है क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है जो पर्सन हॉस्पिटलाइज हुआ है उसकी डिटेल यहाँ फिल करनी है। तो यहाँ पे पेशेंट का नाम आएगा, जेंडर मेल है फीमेल है जो भी है टिक कर देना है आपको। एज ईयर उसकी उम्र आएगी, कितने साल कितने महीने का है। डेट ऑफ बर्थ आएगी यहाँ पे। Relationship to primary insured, primary insured जो पहला जो मेन मेंबर है पॉलिसी का, जिसकी डिटेल हमने सबसे पहले ऊपर भरी थी, उसके साथ इसका क्या रिलेशन है। सेल्फ मतलब ये खुद ही बंदा है वो, तो सेल्फ पे टिक करेगा। स्पाउस उसकी वाइफ है तो यहाँ पे टिक करेगा, उसके बच्चे हैं तो यहाँ पे टिक करेगा, फादर है तो यहाँ करेगा, मदर है तो यहाँ पे करेगा। अदर कोई रिलेशन में है उसके तो यहाँ पे टिक करके यहाँ पे मेंशन करना है कि क्या रिलेशन है। उसके बाद ऑक्यूपेशन, मरीज का ऑक्यूपेशन डालना है यहाँ पे, सर्विस करता है या सेल्फ एम्प्लॉयड है, होम मेकर है, स्टूडेंट है, रिटायर्ड है, अदर पर्सन, अदर जो भी करता है तो वो जो भी करता है आप लोगों को मेंशन कर देना है या टिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे एड्रेस आएगा, सिटी आएगी, स्टेट आएगा, पिन कोड आएगा, फ़ोन नंबर आएगा, ईमेल आईडी आएगी। ये भरने के बाद हमें चलना है आगे। इसमें आगे लिखा हुआ है details of hospitalise hospitalisation. Hospitalisation की डिटेल यहाँ पे फिल करनी है। Name of the hospital where admitted, जिस हॉस्पिटल में एडमिट था पेशेंट उसका नाम डालना है। डे केयर प्रोसीजर था, सिंगल ऑक्यूपेंसी था, ट्विन शेयरिंग था या थ्री और more beds per room. Day care मतलब दिन दिन का प्रोसीजर था, आठ से दस घंटे का, तो यहाँ पे डे केयर में टिक हो जाएगा। सिंगल प्राइवेट रूम ले रखा था तो यहाँ पे टिक करना है सिंगल में, ट्विन शेयरिंग में, सेमी प्राइवेट में और ये जनरल वार्ड में। आगे है हॉस्पिटलाइजेशन ड्यू टू इंजरी या इलनेस मैटरनिटी। इलनेस इंजरी होती है, कोई एक्सीडेंट हो गया या कहीं से गिर के चोट लग गई, इंजरी में आएगा। इलनेस कोई फीवर हुआ है, कोई वायरल फीवर हुआ है तो वो इलनेस में आएगा। मैटरनिटी प्रेगनेंसी से रिलेटेड है, जो भी आप ट्रीटमेंट ले कराया है वो आप लोगों को टिक कर देना है। उसके बाद इंजरी की डेट डालनी है, इंजरी हुई है तो date of disease first detected, illness जो है आप लोगों को उसकी डेट डालनी, किस डेट से हुआ है, डेट ऑफ डिलीवरी, यहाँ तीनों में से जो भी आप लोग यहाँ पे टिक करोगे, इनमें से कोई भी टिक करोगे तो उसकी डेट यहाँ मेंशन करनी पड़ेगी।
डेट ऑफ एडमिशन, एडमिशन की डेट डालनी है यहाँ पे, और यहाँ पे एडमिशन का टाइम डालना है। डेट ऑफ डिस्चार्ज, डिस्चार्ज की डेट डलेगी यहाँ पे, जिस दिन आप लोगों के हॉस्पिटल से छुट्टी मिल रही है वो डेट डलेगी और यहाँ पे टाइम डलेगा। If injury give cause self inflicted, अगर इंजरी हुई है तो उसने खुद को घायल किया है, रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट है या शराब वगैरह पी है, तो जो भी इसमें हुआ है वो टिक कर देना है, नहीं हुआ है तो वो छोड़ देना है। यस, जो भी टिक करोगे उसके बाद यहाँ पे पुलिस रिपोर्ट हुई है तो एफ आई आर के नंबर वगैरह यहाँ पे मेंशन करने पड़ेंगे। उसके बाद आता है डिटेल्स ऑफ क्लेम, क्लेम की डिटेल यहाँ डालनी है। अब इसमें देखिए detail of the treatment expenses claimed, सबसे पहला प्री हॉस्पिटलाइजेशन। यहाँ पे प्री हॉस्पिटलाइजेशन होता क्या है, जब आप 24 से 28 घंटे या 48 घंटे एडमिट रहे हैं हॉस्पिटल के अंदर, तो उससे पहले अगर आपने 2 दिन 3 दिन पहले डॉक्टर को दिखाया, कुछ टेस्ट हुए हैं, कुछ मेडिसिन दी है, तो वो एडमिट से पहले का जो खर्चा होता है वो प्री हॉस्पिटलाइजेशन में डलता है। और पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन होता है, पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन होता है एडमिट होने के बाद डॉक्टर 2 या 3 दिन के बाद फॉलोअप के लिए बुलाते हैं, तो वो जो खर्चा होता है वो पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन में यहाँ पे भरना होता है। उसके बाद एम्बुलेंस चार्ज लगे हैं तो डालने हैं। इसमें आगे है हॉस्पिटलाइजेशन एक्सपेंस, यहाँ पे हॉस्पिटलाइज हुआ है बंदा वो यहाँ पे खर्चा डलेगा। हेल्थ चेकअप हुए हैं, टेस्ट वगैरह हुए तो वो डालें, अदर कोई है तो वो डालना है। यहाँ पे टोटल अमाउंट डलेगा। यहाँ लिखा हुआ है pre hospitalisation period, pre hospitalisation का कितने दिन का आप खर्चा लगा रहे हो वो दिन डालने हैं, पोस्ट का कितने दिन का लगा रहे हो वो डालने हैं। ये अगर हॉस्पी कैश टाइप की कोई आपके उसमें बेनिफिट है तो ये आप लोगों को भरना है, अदरवाइज ये छोड़ देना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए क्लेम डॉक्यूमेंट्स सबमिटेड चेकलिस्ट, जो डॉक्यूमेंट्स आप सबमिट कर रहे हो उसकी चेकलिस्ट है, ये टिक करनी है कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आप लगा के भेज रहे हो इंश्योरेंस कंपनी के पास। एक तो फॉर्म हो गया, एक इंटीमेशन नंबर क्लेम का हो गया वो डालना है अगर है तो, if any अगर है तो। हॉस्पिटल का मेन बिल है, बिल ब्रेकअप है और पेमेंट की रिसिप्ट वगैरह है, जो जो चीज़ें हैं जो सपोर्टिंग में लगा रहे हो वो आप लोगों को यहाँ पे टिक कर देनी है। उसके बाद हम लास्ट में आते हैं, यहाँ पे bill number, date, issued by, इसमें यहाँ पे बिल वगैरह की डिटेल यहाँ पे फिल करनी है। और यहाँ पे हॉस्पिटल का मेन बिल कितना था, प्री हॉस्पिटलाइजेशन कितना था, फार्मेसी कितना, तो सारा डाल के यहाँ टोटल लिखना है। अगर आप लोगों के बिल ज़्यादा है और यहाँ पे नहीं फिल हो रहे हैं तो आप यहाँ पे सीधा लिख सकते हो ऑल बिल अटैच और यहाँ पे टोटल अमाउंट यहाँ मेंशन कर दोगे और इसको इंश्योरेंस कंपनी के पास भेज दोगे। लेकिन अमाउंट मैच होना चाहिए टोटल बिल का, जो आप सपोर्टिंग में लगा रहे हो वही अमाउंट इसके अंदर मैच होना चाहिए।
इसके बाद लिखा हुआ है details of primary insured of bank account. यहाँ पे बैंक अकाउंट की डिटेल मांगी है जो प्राइमरी इंश्योर्ड है, उसका PAN number, account number, bank की ब्रांच, बैंक का नाम, चेक की डिटेल, आईएफएससी कोड। ये इसलिए मांगा है कि आपका क्लेम पास होने पर अगर इंश्योरेंस कंपनी पेमेंट भेजती है तो किस खाते में भेजेगी, इसलिए वो अकाउंट की डिटेल आपसे पहले ही मांग ले रही है। उसके बाद डिक्लेरेशन है, डिक्लेरेशन पढ़ लेनी है आप लोगों को। यहाँ पे डेट डालनी, जिस डेट में आया तो आप फॉर्म भरे हो और जिस डेट में आप सबमिट कर रहे हो यहाँ मेंशन कर देना है, यहाँ पहले डाल देना है। यहाँ प्राइमरी इंश्योर्ड के सिग्नेचर होंगे या यहाँ पे पेशेंट के सिग्नेचर भी आप लोग करा सकते हो। तो ये FHPL TPA का क्लेम फॉर्म ए कंप्लीट हो गया है। तो आज की वीडियो मैंने आप लोगों को बताया कि FHPL TPA का रिम्बर्समेंट का क्लेम फॉर्म ए कैसे भरा जाएगा। कंप्लीट प्रोसेस मैंने आप लोगों को समझा दिया है। फिर भी आप लोगों के मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है या आप लोगों को कोई चीज़ समझ में नहीं आई है तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के भेजिए, मैं आप लोगों को उस चीज़ का आंसर दूंगा। इसके अलावा भी आप लोगों के क्लेम में कोई क्वेरी है तो वो क्वेरी आप मुझसे शेयर कर सकते हो या मैसेज में लिख के भेज सकते हो कि आपके क्लेम में क्या क्वेरी लगी है, तो मैं उसका भी आप लोगों को आंसर दूंगा। वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए आपको। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।